i20 total चार वेरिएंट्स के साथ आती है, Magna, sports, Asta, Asta optional. जो इसका सेकंड Base Variant है स्पोर्ट्स, वो मुझे पर्सनली काफ़ी पसंद है। और अगर आप एक नई i20 लेने का प्लान कर रहे हो और आपको कम बजट में i20 ही चाहिए तो ये वीडियो आपके लिए ज़रूरी है देखना, बिकॉज इसमें मैं आपसे कुछ ऐसे रीजंस के बारे में बात करने जा रहा हूँ जिससे i20 sportz आपके लिए एक अच्छी डील बन जाती है अगर आप i20 लेने का सोच रहे हो। Hello guys, welcome to another fresh episode video of Kshitij Dwivedi different videos. और आज के इस वीडियो में करते हैं बात थोड़ी सी अलग, थोड़ी सी डिफरेंट। सो मेरा नाम है क्षितिज द्विवेदी और मैं जो इस वीडियो में आपसे बात करने जा रहा हूँ reasons to buy Hyundai i20 sportz variant. So video को देखते रहिएगा लास्ट तक और वीडियो में बढ़ते हैं आगे। sportz variant में तीनों इंजन ऑप्शंस देखने को मिल जाता है, जहां पे 1.2 लीटर्स का 4 सिलेंडर कापा पेट्रोल इंजन मिलता है, जो कि मैनुअल ट्रांसमिशन और इंटेलिजेंट वेरिएबल ट्रांसमिशन IVT के साथ देखने को मिलता है। 1 लीटर का turbo GDI 3 cylinder petrol engine देखने को मिलता है, जो कि सिर्फ इंटेलिजेंट मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ मिलता है। Dual clutch transmission sports variant में देखने को नहीं मिलता है। और एक 1.5 लीटर्स का U two C R D I four cylinder diesel engine देखने को मिलता है, जो कि सिर्फ मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ मिलता है। ये आपको काफी अच्छी वैरायटी दे देती है यदि आप इस वेरिएंट की तरफ जाना चाहते हैं। sportz variant में radiator grille parametric jewel pattern के साथ देखने को मिलती है, जो कि Hyundai की सिग्नेचर कैस्केडिंग ग्रिल में बनाई गई है, जो काफी अट्रैक्टिव लगती है। इसी के साथ हेलोजन बल्ब के साथ reflector Headlamps देखने को मिल जाते हैं, बट Hyundai में काफी कस्टमाइजेशन के ऑप्शन मिलते हैं, चाहे आप बाहर मार्केट में देख सकते हो, चाहे आप Hyundai से ही पूरा हेडलैम्प सेटअप चेंज करवा सकते हो। यहाँ पे आप LED के साथ प्रोजेक्टर लैम्प भी लगवा सकते हो, प्रोजेक्टर फॉग लैम्प्स देखने को मिल जाते हैं विथ हेलोजन बल्ब, जिनका रिस्पॉन्स काफी अच्छा रहता है। और जो DRLs की प्लेसमेंट है वो फॉग लैम्प के पास करी गई है। अगर आप टॉप एंड वेरिएंट में देखेंगे तो वो आपको हेडलैम्प्स के अंदर ही देखने को मिलेगा, बट एटलीस्ट इस वेरिएंट में आपको DRL तो देखने को मिल ही जाते हैं। अगर बात करें साइड की, प्रीमियम और अप मार्केट लुक बनाता है इस i20 के साइड को, वो है ये क्रोम बेल्ट लाइन, जो काफी लुक को एनहेंस कर देती है। ORVMs की बात करें तो aerodynamically designed body colour ORVMs मिलते हैं, जिसमें आपको इंटीग्रेटेड टर्न इंडिकेटर मिल जाते हैं। और एक अच्छी बात यह है कि ये वेलकम फीचर के साथ आते हैं, यानी कि ये आपको इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल और फोल्डेबल देखने को मिलते हैं। और जब भी आप गाड़ी को अनलॉक करते हो तो ये अनफोल्ड हो जाते हैं और जब लॉक करते हो तो ये फोल्ड हो जाते हैं। तो ये एक प्रीमियम फीचर है जो आपको इस वेरिएंट में भी देखने को मिल जाता है। शार्क फिन एंटीना देखने को मिल जाता है। ये जनरली टॉप एंड वेरिएंट में दिया जाता है, बट आपको sportz variant में भी मिल जाता है। बॉडी कलर डोर हैंडल देखने को मिल जाता है।
इन बॉडी कलर डोर हैंडल के ऊपर आप क्रोम किट लगवा सकते हो, जो कि आप कंपनी से एज वेल एज बाहर मार्केट में लगवा सकते हो।
कीलेस एंट्री नहीं दी गई है बिकॉज यहाँ पे स्मार्ट की नहीं मिलती है और आपको पुश स्टार्ट स्टॉप बटन भी नहीं मिलता है। 16 इंच के स्टील व्हील्स देखने को मिल जाते हैं, जहाँ पे टायर प्रोफाइल है 195 oblique fifty five R sixteen.
Wheel cover का डिजाइन है वो बिल्कुल टॉप एंड वेरिएंट के अलॉय व्हील से ही मिलता जुलता है। अगर आप दूर से देखोगे तो आप पता ही नहीं कर पाओगे कि ये अलॉय व्हील है कि व्हील कवर्स हैं, जो कि स्टील व्हील के ऊपर लगाया गया है डार्क सिल्वर कलर में, जो काफी ब्यूटीफुल लगते हैं। कस्टमाइजेशन के रूप में आप इसमें अलॉय व्हील भी डलवा सकते हो, चाहे आप टॉप एंड वेरिएंट वाला डलवा लो या आप बाहर आफ्टर मार्केट जा करके भी डलवा सकते हो।
अगर स्पेयर टायर की बात करें तो उसकी जो प्रोफाइल है वो 185 oblique sixty five R fifteen ही देखने को मिलता है, जो कि अगेन एक स्टील व्हील है, चाहे आप टॉप एंड वेरिएंट में देखो चाहे आप इस वेरिएंट में देखो। रियर प्रोफाइल की तरफ चलें तो इसका जो जेड शेप का एलईडी टेल लैंप है ना, विच लुक्स वेरी फ्यूचरिस्टिक और अट्रैक्टिव, ये आपको इस वेरिएंट में भी देखने को मिलता है। और इन दोनों टेल लैंप को जो आपस में कनेक्ट करने वाली लाइन है वो क्रोम गार्निशिंग के साथ देखने को मिलती है, वो इस वेरिएंट में भी मिलती है, जो काफी एक अप मार्केट लुक बना देती है गाड़ी को और एक प्रीमियम टच दे देती है। इस वेरिएंट में भी रिवर्स पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं और रिवर्स पार्किंग कैमरा देखने को मिल जाता है with steering wheel adaptive dynamic guidelines. Safety features की बात करूँ तो यहाँ पे ड्राइवर और को ड्राइवर के लिए फ्रंट कंपार्टमेंट में दो airbags देखने को मिल जाते हैं। Anti lock braking system with electronic brake force distribution देखने को मिल जाता है। Speed sensing auto door lock और impact sensing auto door unlock देखने को मिल जाता है। इमरजेंसी स्टॉप सिग्नल, ऐसे ही कुछ और सेफ्टी फीचर्स भी यहाँ पे देखने को मिलते हैं। But electronic stability program, traction control, hill start assist, इस तरीके के सेफ्टी फीचर इस वेरिएंट में देखने को नहीं मिलता। अगर वो चाहिए तो आपको टॉप एंड वेरिएंट में ही जाना पड़ेगा। बाकी इसकी जो बॉडी है वो एडवांस्ड हाई स्ट्रेंथ स्टील और हाई स्ट्रेंथ स्टील से बनाई गई है, तो ये काफ़ी एक मजबूत गाड़ी बन जाती है।
sports variant में दो ऑप्शंस देखने को मिलते हैं, एक मिलती है नॉर्मल i20 और एक मिलती है i20 dual tone. तो ये भी आपको काफ़ी एक वैरायटी देखने को मिल जाता है जो कि आपको sportz variant से स्टार्ट हो जाता है और ये top end Asta optional variant तक कॉन्टिन्यूड रहता है। ड्राइवर सीट में ड्राइवर हाइट एडजस्टमेंट का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है along with sliding and reclining mechanism. इसी के साथ अगर बात करें स्टीयरिंग व्हील की तो टिल्ट और टेलीस्कोपिक एडजस्टमेंट यहाँ पे हर वेरिएंट्स में मिल जाता है। इस वेरिएंट में ऑडियो और ब्लूटूथ कंट्रोल भी देखने को मिल जाता है स्टीयरिंग व्हील माउंटेड कंट्रोल में। क्रूज कंट्रोल इस वेरिएंट में देखने को नहीं मिलता है। अगर बात करें इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर की तो फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर देखने को मिलता है टीएफटी मल्टी इंफॉर्मेशन डिस्प्ले के साथ, जहां पे आपको गियर शिफ्ट इंडिकेटर देखने को मिल जाता है मैनुअल ट्रांसमिशन के केस में। Tyre pressure monitoring system high line वाला देखने को मिलता है, इसका मतलब हर टायर का ये प्रेशर एनिमेशन के रूप में बताएगा। इसके साथ लो प्रेशर वार्निंग भी यहाँ पे अलग से लाइट के रूप में देखने को मिलती है। पार्किंग सेंसर डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, डोर और टेल गेट अजार वार्निंग देखने को मिल जाती है। तो जो आपको इस वेरिएंट में इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर देखने को मिलता है वही सेम आपको टॉप एंड वेरिएंट में भी देखने को मिलता है। sportz variant में 8 इंचेस का Touchscreen infotainment system देखने को मिल जाता है, जहां पे एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले की कनेक्टिविटी मिल जाती है। आई ब्लू रिमोट देखने को मिल जाता है, FM radio, call, driver rear view mirror, ये सारी चीजें आपको इस वेरिएंट में भी देखने को मिल जाती है, जो इसे एक वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट बना देती है, ताकि हमें गाड़ी खरीदते ही किसी आफ्टर मार्केट शॉप में ना जाना पड़े इस स्क्रीन को लगवाने के लिए। तो ये एक काफ़ी अच्छी चीज़ है कि आपको सेकेंड Base variant में भी ये infotainment system देखने को मिल जाता है। यहाँ पे चार स्पीकर्स देखने को मिल जाते हैं और दो ट्विटर्स देखने को मिलते हैं।
स्टोरेज के लिए आर्म रेस्ट देखने को मिल जाता है फ्रंट कंपार्टमेंट में। ग्लव बॉक्स में एसी का वेंट मिल जाता है जिसको हम कूल्ड ग्लव बॉक्स कहते हैं। इसी के साथ रियर कंपार्टमेंट वाले पैसेंजर्स के लिए दो एसी के वेंट्स देखने को मिल जाते हैं। तो यही थे कुछ five reasons to buy i20 sportz variant. तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए, चैनल को Subscribe करिए और इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करिए। Thanks for watching me so patiently and bye bye. Performance में आपको कभी भी कोई भी कमी नहीं आने वाली है, गाड़ी रोड पे चिपक के चलेगी, ये मैं दावा कर सकता हूँ।